नमस्कार, आप देख रहे हैं ANP times और स्वागत है आपका हमारी ताजा अपडेट में। मैं हूं आपके साथ अभिलाष। आईपीएल 2023 के आगाज के मुकाबले में जैसा कि हमने प्रेडिक्ट किया था कि पहले मुकाबले में 170 से 175 रन बन सकते हैं और कुछ हुआ भी वैसा ही है। दरअसल सीएसके की टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए गुजरात टाइटंस के खिलाफ बना दिए हैं 178 रन। पूरी एनालिसिस इस खास रिपोर्ट में आपको मिलती रहेगी। आप भी अपने सवाल जरूर भेजते रहें, जो भी आपके सवाल हैं वो हमें हमारे कमेंट बॉक्स में भेजते रहिएगा, पूरे सवालों के जवाब देंगे। बहरहाल आपको बता दें, शुरुआत से गुजरात टाइटंस के कप्तान हार्दिक पांड्या ने टॉस जीता और टॉस जीतकर किया यहां पर पहले गेंदबाजी का फैसला। सीएसके की टीम को कहा कि आप आएं और पहले बल्लेबाजी करें और आपकी बल्लेबाजी के बाद हम पहले गेंदबाजी करेंगे। बहरहाल डेवॉन कॉनवे और ऋतुराज गायकवाड़ ने पारी की शुरुआत की। ऋतुराज गायकवाड़ तो आज क्या ही खाकर आए थे भाई, वो तो वही जाने, लेकिन आज जबरदस्त बैटिंग उन्होंने की है। शतक से चूके जरूर, लेकिन बहुत शानदार बैटिंग। डेवॉन कॉनवे का विकेट तीसरे ओवर की दूसरी गेंद पर मिला, जब यहाँ पर मोहम्मद शमी ने उन्हें सीधा बोल्ड मारा। 6 गेंदों में 1 रन उन्होंने बनाया। इसके बाद मोइन अली और ऋतुराज के बीच एक अच्छी साझेदारी हुई, 36 रनों की ताबड़तोड़, जिसने सीएसके की टीम को मोमेंटम प्रदान किया। देखिए, एक रोलर कोस्टर राइड रही है यहाँ पर सीएसके की टीम के लिए हम इस मुकाबले, क्योंकि जो स्कोर 200 तक जा सकता था ना, वो इन्होंने 178 पर रोक दिया। 179 रनों का लक्ष्य यहाँ पर दिया है चेन्नई सुपर किंग्स ने गुजरात टाइटंस की टीम को, वो भी उनके होम ग्राउंड पे। डिफेंडिंग चैंपियन है गुजरात टाइटंस की टीम, वो भी जानते हैं कि ये मुकाबला बहुत अहम होने वाला है। आप एक जीत के साथ शुरुआत करना चाहते हैं। मोइन अली 17 गेंदों में यहाँ पर 23 रन बनाकर राशिद खान का शिकार बने। राशिद खान का पहला स्पेल बाकमाल खूबसूरत स्पेल था। रिद्धिमान साहा ने उन्हें स्टंप आउट किया, 4 चौके 1 छक्का उन्होंने अपनी पारी में जड़ा। इसके बाद बेन स्टोक्स, जो कि सीएसके के लिए सबसे महंगे खिलाड़ी और इस आईपीएल के सबसे महंगे खिलाड़ियों में से एक थे, उन्होंने यहाँ पर बनाए 6 गेंदों में मात्र 7 रन। अंबाती रायडू 12 गेंदों में 12 रन बनाकर आउट हुए। समझ नहीं आया, अंबाती रायडू या तो आउट ऑफ प्रैक्टिस थे या क्यों इन्हें सीएसके की टीम धो रही है, ये भी थोड़ा समझ से परे है कि आप 14 मैच की लीग खेलते हैं। I mean, बुरा मत मानिएगा, लेकिन रहना कोई बुरे नहीं थे अगर आपको अंबाती रायडू कोई खिलाना है। लेकिन आज समझ नहीं आई, इनको भी गेंद नहीं समझ आ रही थी और लोगों को ये भी नहीं समझ आ रहा था कि अंबाती रायडू आखिरकार खेल क्यों रहे थे। शिवम दुबे, इनके लिए भी वही चीज, ये ना इन्होंने रणजी में अच्छा किया ना एसएमएटी में इन्होंने अच्छा किया, लेकिन उसके बावजूद शिवम दुबे 18 गेंदों में 19 रन बनाकर मोहम्मद शमी का आखिरकार शिकार बने। चेन्नई के फैंस यही बोल रहे होंगे कि भैया thank you, आप आउट हो गए ताकि अगले को तो आने का चांस मिले। रविंद्र जडेजा 2 गेंदों में 1 रन बनाकर मोहम्मद शमी का शिकार बने। राशिद खान ने उनका अच्छा कैच लपका, लेकिन बड़ी बात यह थी कि रविंद्र जडेजा को लास्ट में हिटिंग के लिए भेजा गया था। सवाल ये उठता है कि जब बेन स्टोक्स 5 नंबर पे आउट हो गए थे तो 6 नंबर पे आपने शिवम दुबे को क्यों भेजा, जब इनफॉर्म रविंद्र जडेजा आपके पास अवेलेबल है। जडेजा का यूज अभी भी सीएसके की टीम उतने अच्छे तरीके से नहीं कर पा रही है, ना ही इनकी कप्तानी का इन्होंने यूज सही तरीके से किया और ना ही इनको सही तरीके से अभी तक समझा है सीएसके की टीम ने। ये तो धोनी की आप वो मान लीजिए एक लिगेसी कि अभी भी रविंद्र जडेजा उनके कहने पर सीएसके की टीम के साथ जुड़े हुए हैं। 7 गेंदों में 14 रन बनाकर कप्तान धोनी नाबाद रहे, एक चौका एक छक्का उन्होंने अपनी पारी में जड़ा, ज्यादा गेंदें खेली भी नहीं। लेकिन धोनी इतना डिफेंसिव नजर आ रहा है ना पिछले 2 सीजन में, ये थोड़ा समझ से परे है, क्योंकि ये एक ऐसे खिलाड़ी हैं जो कभी भी मैच का रुख बदल सकते हैं। और हमने पहले भी अपनी रिपोर्ट्स में आपको anp times की बताया है कि एमएस धोनी जो है ना, ये बहुत अलग लेवल के क्रिकेटर हैं। भले बूढ़े हो गए हैं या फिर यूं कहें कि इंटरनेशनल cricket से दूर हैं, लेकिन एमएस धोनी का एक रुतबा अलग है और उन्होंने वो दिखाया भी है बार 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 बार। एक समय ऐसा था कि जब बाकी विकेट्स गिरते थी ना तो एमएस धोनी पहले आते थे बल्लेबाजी करने, लेकिन इस बार बल्लेबाजी करने वो आ भी नहीं रहे हैं। अपने आप को क्यों पीछे रख रहे हैं ये समझ से परे है। हो सकता है टीम को आगे ले जाना चाहे क्योंकि कैप्टन कूल है। भाई उनकी रणनीति तो आज तक जब विरोधी नहीं समझ पाए तो हम और आप किस तरीके के खिलाड़ी होंगे। बहरहाल आपको बता दें कि यहाँ पर गेंदबाजी की बात की जाए गुजरात टाइटंस की तो मोहम्मद शमी 4 ओवर 29 रन 2 विकेटें, हार्दिक पांड्या 3 ओवर 28 रन, कोई सफलता नहीं। Josh Little 4 over 41 run 1 wicket. जो पहला ओवर था जोशुआ लिटिल का वो थोड़ा सा एक्सपेंसिव था, वरना उन्होंने गेंदबाजी बेहतरीन की है। राशिद खान 4 ओवर 26 रन 2 विकेटें, एज यूजुअल बेहतरीन गेंदबाजी। अल्जारी जोसेफ 4 ओवर 33 रन 2 विकेटें। यश दयाल को ये थोड़ा समझ से परे है कि सिर्फ एक ओवर कराया कप्तान हार्दिक पांड्या ने, क्यों कराया है ये भी थोड़ा सा समझ से परे नजर आ रहा है। अब जिस तरीके की बैटिंग हुई है, अब बात करते हैं ऋतुराज गायकवाड़ की। भाई बहुत शानदार बैटिंग, अब इंटरनेशनल cricket में क्यों नहीं अच्छा कर पा रहे हैं समझ से परे है। शुभमन गिल अपनी प्लेस बरकरार रख चुके हैं, लेकिन ये ना उस लेवल का खिलाड़ी आज दिख रहा था। जिस तरीके का पुल शॉट उन्होंने मारा, जिस तरीके की ऑफ साइड में शॉट्स उन्होंने खेली और शुरुआत से ही अपना मन बना लिया था। क्योंकि अमूमन अगर आप ऋतुराज गायकवाड़ का करियर स्ट्राइक रेट देखें ना तो वो 132 के स्ट्राइक रेट है उनका, और 132 के स्ट्राइक रेट के बावजूद आज उन्होंने जिस तरीके से बैटिंग की, 184 का स्ट्राइक रेट रहा, 50 गेंदों में 92 रन बनाए, 4 चौके 9 छक्के। ये शायद शतक पार करते, लेकिन प्रेशर सीएसके के मिडिल ऑर्डर ने इतना बनाया है ना कि फिर इन्हें दिक्कत आई है। जब आपके पास 1 से 10 नंबर तक बैटिंग है तो आप आराम से ज्यादा से ज्यादा रन बना सकते हैं, और इसी का खामियाजा सीएसके को भुगतना पड़ा है। भगवान न करे अगर सीएसके की टीम ये मैच हारती है तो फिर आपका मिडिल ऑर्डर भैया चर्चा का विषय है। और पिछले 2-3 सीजन में भले सीएसके 21 में ट्रॉफी उठा चुकी हो, लेकिन सीएसके के साथ दिक्कत ये आ रही है कि इनका मिडिल ऑर्डर नहीं चल रहा है, इनका मिडिल ऑर्डर काम ही नहीं कर रहा है। या तो इनका middle order lower middle order जो है वो मैच निकाल रहा है, या तो इनका अपर ऑर्डर मैच निकाल रहा है। इस वजह से यहाँ पर सीएसके की टीम को दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। अब सवाल यह उठता है कि क्या गुजरात टाइटंस चेज कर पाएगी? इंपैक्ट प्लेयर का इस्तेमाल सीएसके ने नहीं किया। इंपैक्ट प्लेयर रूल इस आईपीएल में लागू है, लेकिन सीएसके ने अपने इंपैक्ट प्लेयर को कहीं पे भी इंट्रोड्यूस नहीं किया। ये भी एक बड़ा सवाल था। वहीं दूसरी तरफ अगर गुजरात टाइटंस की आप गेंदबाजी देखें, मोहम्मद शमी 4 ओवर 29 रन 2 विकेटें, हार्दिक पांड्या 3 ओवर 28 रन कोई सफलता नहीं, Josh Little 4 over 41 run 1 wicket, Rashid Khan 4 over 26 run 2 विकेटें, अल्जारी जोसेफ 4 ओवर 33 रन 2 विकेटें और यश दयाल 1 ओवर 14 रन।
अब आप अगर यहाँ पर बैटिंग पर जाएं, यहाँ पर गुजरात टाइटंस की, तो शुभमन गिल और रिद्धिमान साहा पर बहुत डिपेंड करने वाला है भाई। केन विलियमसन को चोट लगी है, पता नहीं वो अवेलेबल है या नहीं है। कंकशन सब्स्टिट्यूट भी आता है, तो गुजरात टाइटंस के पास दो ऑप्शन है, एक कंकशन सब्स्टिट्यूट वो रख सकते हैं और एक इंपैक्ट प्लेयर को वो ला सकते हैं बैटिंग पे जब भी जरूरत पड़ती है। विजय शंकर पता नहीं क्यों खेल रहे हैं, ये समझ से परे है, खिलाया है। अब हार्दिक पांड्या की टीम जो जिस तरीके से पिछला सीजन हमने देखा ना, उन्होंने जिस खिलाड़ी पे भी हाथ रखा वो सोना हो गई। डेविड मिलर एक बड़े एग्जाम्पल है। तो यहाँ पर यह भी देखने वाली बात होगी कि किस तरीके से बाकी खिलाड़ी खेलते हुए नजर आते हैं। चलिए टाइम हो गया है भाई, दूसरी टीम भी आ रही है बल्लेबाजी करने। 179 का टारगेट है, कैसे चेज डाउन करेंगे ये भी एक बड़ा सवाल है। आपकी क्या राय है हमें हमारे कमेंट बॉक्स में मेंशन करके जरूर बताइएगा। वहीं दूसरी तरफ सीएसके की बॉलिंग अब किस तरीके की रहेगी वो भी देखने वाली बात होगी। यहाँ पर सीएसके ने बैटिंग तो अच्छी कर दी, अब मुकेश तो चले गए, उन्होंने आज हंगरेकर को खिलाया है। अब हंगरेकर किस तरीके से खेलेंगे ये भी देखने वाला दिलचस्प होगा। ANP times की रिपोर्ट।